तो आज में लेकर आई हूँ आपके लिए इंस्टेंट डोसे की रेसिपी जो हम दाल चावल से बनाएंगे इसमें हमको फिगोने का फर्मेंट करने का कोई जंजतनी है और अगर आपको में रेसिपी अच्छी लगें तो प्लीज मेरे चैनल को सबस्क्राइब कीजे और में रेसिपी को शेर एंड लाइक कीजे तो चली शो करते हैं रेसिपी बनाना तो दोसा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिए तीन कप चावल, यह नॉर्मल चावल ले सकते हैं, कोई से भी चावल ले सकते हैं, बासमती, राइस, टुकडी, कुछ भी ले सकते हैं, और एक कप मैंने लिए उड़त दाल, तीन कप चावल, एक कप उड़त दाल, इनको मैंन अन्ते के लिए भिगो दिया था इससे ज़्जादा भिगोने की ज़रत नहीं है तो अब हम इनको पीस लेंगे सबसे पहले हम चावल पीस लेंगे जार में डालके तो यह देखिए चावल में जार में डाल दिया हूं इसमें मैं 2-3 चम्मज पानी डाल रही हूं बहुत दाल में हम दाल पीस लेते हैं, तो इसमें मैं दाल डाल रही हूँ, यह आधा चम्मच मैंने लिए दाना मेती इसको भी मैंने दाल के साथ भीगो दिया था, तो यह भी मैं इसमें एड कर दियू, वन टेबल स्पून इसमें एड करेंगे बेसन, और इसमें हम एड कर देंगे, salt to taste और इसमें भी अब हम 3-4 चमच पानी डाल के और इसको भी अच्छे से पीस लेंगे तो देखिए डाल पिस गई थी हमारी इसमें मैंने half cup दही एड किया है जार के अंदर और इसमें हम एड करेंगे 1 टी स्पून ओयल तो दही और ओयल डाल के भी तो अब हम इन सब को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं तो यह देखिए हमारा बैटर एकदम रेडी है तो यह देखिए मैंने इनको अच्छे से मिक्स कर लिया है और हमारी बैटर के एकदम flowing consistency हो गई है इसमें पानी मिलाने की जरूरत नहीं है और आप भी चाहते हैं आपका डोसा एकदम perfect बने तो आप इस वीडियो को end तक देखिए और अब हम इस batter को 15 minutes के लिए side में रख देंगे और तयारी करेंगे masala बनाने तो masala बनाने के लिए gas पे मैंने एक pan रखा है इसमें मैं add कर रही हूँ 2 चेपल स्पून oil तो oil में add करेंगे 1 teaspoon राई, flame को भी medium कर देंगे 1 teaspoon जीरा, 1 teaspoon वाई टूरत दाल, 1 teaspoon चना दाल, chopped green chillies, chopped ginger और कुछ curry leaves हम इसमें add करेंगे और इन सब को अच्छे से mix कर लेंगे और flame को low to medium रखेंगे अब हम इसमें add कर देंगे chopped onion और इसको भी हम sauté करेंगे 4-5 minutes low to medium flame पर तो देखिए हमारे onion बहुत अच्छे से cook हो गए है इसमें हम add करेंगे हमको इस नहीं cook करना है, बहुत ज़दा cook नहीं करना है 1 teaspoon healthy powder, salt to taste और half teaspoon red chili powder, इनको अच्छे से mix करेंगे और flame को भी medium रखेंगे और इसमें हम 1 फोर्थ ग्लास पानी डालेंगे तो पानी में एक boil आजाएगा उसके बाद हम इसमें आलू एड करेंगे पानी हम इसमें इसली ही डालते है जिसे हमारा मसाला जो है वो सूखा-सूखा नहीं बने तो अब हम इसमें हमारे आलू एड कर देते हैं, एक boil आगया है और इनको अच्छे से mix कर लेते हैं तो देखिए हमारा मसाला रेडी है, इस पे मैं थोड़ा सा धनिया डाल देती हूँ गैस को मैं बन कर देती हूँ तो हमारा मसाला रेडी है और हम बैटर चेक कर लेते हैं और गैस पे मैंने तवा रग दिया है, फ्लेम हमारी मीडियम है तो बैटर में मैं एड़ कर रहे हूँ, वन तिबली स्पून शुगर, शुगर पाउडर एड़ कर दें और अब हम इसमें एड़ करेंगे, हाफ टी स्पून बेकिंग सोडा बेकिंग सोडा हम जब ही आड़ करेंगे जब हमको दोसे बनाने हैं उसके पहले आड़ नहीं करेंगे तो अब हम दोसा बनाते हैं दोसा बनाने के लिए पहले अपन तवे को तयार करते हैं तो इसके लिए मैं थोड़ा सा ओल डाला है इसको हम पॉंच लेंगे फ्लेम बिलकुल लो रखेंगे अब हम इसको भी पॉंच लेंगे अज़े array और अब हम दोसे का बैटर लखेंगे फ्लेम को लो रखेंगे बिलकुल अब फ्लेम मैंने मीडियम कर दिये है इसके ओपर हम थोड़ा सा ओईल डालेंगे और थोड़ा सा ओईल साइज में भी डाल देंगे तो देखे गोल्डन कलर आ गया है नीचे की तरफ मैं इस पर अपना मसाला स्प्रेट कर देती हूँ तो मसाला मैंने स्प्रेट कर दिया है अब हम इसको फोल्ड कर देंगे तो यह देखे है हमारा एक्तम क्रिस्पी दोसा बनके तयार है इसको हम प्लेट पे निकाल लेते हैं तो फ्रेंट्स तायार है हमारे दाल चामल के इंस्टेंट डोसे जो बहुत ही फटा फट से बन जाते हैं और इनको बनाना बहुत बहुत ईजी है और यह बहुत प्रिस्पी और परफेक्ट डोसे बनते हैं इनी स्टेप्स के साथ आप लोग यह बनाइए और मुझे प्लीज कॉमेंट बॉक्स में बताइए आपके डोसे कैसे बने मिलते हैं फिर एक नहीं रेसिपी के साथ जब तक के लिए बबाए टेक किया प्लीज जो लाइक शेयर और सब्सक्राइब में चाहिए